जैपूर से है जहां कॉंग्रिस प्रुदेश प्रभारी अविनाश पांडे लेंगे एहम बैठक आपको बतादे कि प्रुदेश कॉंग्रिस कारले में चार शाम चार बजे ये बेहद एहम बैठक होगी मुखे मंत्री अशोग घैलोत वर डिप्री सीम सचन पाइलेट भी इस बैठक में मौझूद रहेंगे बसपा के सभी छे विदायकों को आज मिल सकती है कॉंग्रिस की सदस्यता PCC कारले में आज सदस्यता दिलवाई जा सकती है अविनाश पांडे आज शाम प्रेस वारता भी कर सकते हैं आपको बतादे कि कॉंग्रिस प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे आज बेहत एहम बैठक लेने वाले हैं और इस बैठक का समय शाम चार बजे का बताया जा रहा है और इसमेर आरिसान के मुख्यमंतरी अर्शोग घैलो डिप्री सीम सचन पाइलेट भी मौझूद रह पी-सी कारेर में आज ये सदरस्यता सभी छे विधायकों को दिलाई जा सकती है अविनाश पांडे आज शाम प्रेस वारता भी कर सकते हैं ऐसे भी कयास लगाय जा रहे हैं जैपुर से आपको खबर बतारे जहाँ कौंग्रिस प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे आज एहम बैठक लेंगे और इसी खबर पर और दिक जानकारी देने के लिए एवन समादाता दिनेश कसाना फोन लाइन पर जूर रहे हमार साथ दिनेश बताए क्या माइने लगाए जा रहे हैं इस बैठक के देखे लवी ना आज निकाई चुनाओं की रणनेती को लेकर PCC में सचन पाइलेट ने एहम बैठक बुलाई है चार बजी यह बैठक होनी है और इसके लिए जो प्रदेश प्रवारी अवनास पांडे हैं वो जैपर पहुंचे हैं लेकिन उससे पूर जो गतना करम राजनी के गतना करम कोंग्रेस का आज हो रहा है उसको देखते हुए कई माय ने इसके लगाया जा सकते हैं जो बसपासे कॉंग्रेस में जो विदायक है उनके साथ प्रवार्य अवनास पांडे की बैटक चल रही है जी और डिप्टी सीयम और पी सीजी चीप सचन पाइलेट वो खुद इस बैटक में मौझूद हैं जी उसी दिर में मुक्रिमंतरी असो गयल होते हैं वो भी यहां रेडिय संब्ली पूंचेंगे और बैटक में सा मिल होंगे निकाय चुनाओं की रहन नहींति की बात हो जी या फिर केंट सरकार की जो आर्थिक नहीतियों के खिलाब 5-15 नौमबर की वीच कोंग्रेश को प्रदर्शन करना है उसकी भी आज तारीक तैह हो जाएगी सभी जिलम क्यालों कोंग्रेश प्रदर्शन करेगी जी झीलम करना है उसकी जीर कोंगे इुर एकोंग्रेश यानुन करना है उसकी खंग जये सिर्षी और की जा명 करोईएश मेविया झालों के वी शॉर्शन करैक्त XML में तो जह रहाम करा कांगगे यारों